Global ITI के यूट्यूब चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज जो हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं, जो हमारी fitter theory की क्लासेस चल रही थी ITI second year के लिए, उसका जो है पार्ट 19 सॉल्व करेंगे। ठीक है, जो मैं आपको क्वेश्चन करवाऊंगा उसका पीडीएफ आपको यहाँ मिलेगा www.globaliti.org पे। इस वेबसाइट पर जाकर के बिल्कुल आसानी से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे करना मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पर बता दूंगा। चलिए, आपको अपने मोबाइल फोन के गूगल में सर्च कर लेना है ग्लोबल ITI। जैसे ही सर्च करेंगे पहली वेबसाइट आपको इस तरह से मिल जाएगी। पहले वाली वेबसाइट पे आपको क्लिक कर लेना है। क्लिक करते ही नया टैब कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख रहे हैं होम, हमारे बारे में नई अपडेट, ITI course के सारे ऑप्शन है। ITI course वाले पे हमें क्लिक कर लेना है। क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको fitter theory पे मिल जाएगा। देखिए अगर आप नॉर्मली फोन में चला रहे हैं तो ये ऑप्शन आपके सामने नहीं आएंगे। उसके लिए पहले आपको राइट साइड कॉर्नर में जो है 3 डॉट दिया हुआ है उस पर क्लिक करेंगे ना, तब ये ऑप्शन होम, हमारे बारे में नई अपडेट दिखाई देगा। फिर ITI course वाला भी ऑप्शन आपको दिखाई देगा, वहां क्लिक करेंगे, फिर इसमें 3-4 ऑप्शन मिल जाएंगे। आप fitter theory पे क्लिक कर लेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे नया टैब इस तरह से ओपन होगा। नीचे को स्लाइड करेंगे, आपको दो ऑप्शन मिलेगा, fitter theory फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर। आप जो सेकंड ईयर के चाहिए आपको सेकंड ईयर पे क्लिक कर लीजिए। इस तरह से नया टैब ओपन होगा और ओपन करते हैं नीचे को स्लाइड कीजिए। देखिए हाँ ठीक है, यहाँ पे देख लिखा हुआ ना fitter theory second year PDF question bank new. यहाँ पे 5 पार्ट अपलोड रहा है। एक पार्ट में लगभग 50 क्वेश्चन है, मतलब लगभग 250 क्वेश्चन यहाँ पे अपलोड कर दिए गए हैं। आगे के जो मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा ये अभी जल्द ही यहाँ पे अपलोड हो जाएगा। ठीक है, आप चेक करते रहिए, 1-2 दिन में इसको भी हम लोग करवा देंगे। तो 250 क्वेश्चन लगभग अपलोड है। आपको बस इस पे देखिए सिंपली, जैसे मान लीजिए पार्ट 5 चाहिए, हमने क्लिक कर दिया। जैसे ही क्लिक किया देखिए डाउनलोड हो गया ना। नीचे को स्लाइड कीजिए, चलिए जाइए। ठीक है, 250 क्वेश्चन यहाँ पे है। चलिए, तो इस तरह से आप लोग बिल्कुल आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। हम लोग चलेंगे अपने क्वेश्चंस की तरफ। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, जो भी आज जो हमारा क्वेश्चन आने वाले हैं ना, इसमें यह है कि हम लोग को जब पहले से आंसर पता होगा, उसका रीजन है कि हम लोग इस टाइप के क्वेश्चन पहले ही कर चुके हैं। ठीक है, क्लैंप वगैरह इससे रिलेटेड क्वेश्चन हम लोग का पहले आ चुका है, इसीलिए क्या होगा, ज्यादा हार्ड नहीं है, सब लगेगा कि नहीं यार ये सब तो किया हुआ है। जैसे कि यह पहले ही आ चुका था और मैंने इसका फिगर भी आपको दिखाया था कि इस क्लैंप का नाम क्या है। हम लोग जानते हैं कि जो हमारा जिग होता है या फिक्सचर होता है उसमें क्लैंप यूज किया जाता है। क्लैंप का काम है जॉब को मजबूती से पकड़ना। ठीक है, जिग मैंने बताया था, जिग का काम है वह क्या करेगा, जॉब को मजबूती से पकड़ेगा, प्लस टूल को गाइड भी करता है। जॉब को पकड़ने के साथ साथ टूल को गाइड भी करता है, जबकि जो हमारा फिक्सचर है वह सिर्फ और सिर्फ पकड़ने का काम करता है, गाइड नहीं करता है। फिक्सचर गाइड नहीं करता, मतलब वह टूल को गाइड नहीं करता है, सिर्फ जॉब को पकड़ता है। और जिग की अपेक्षा ज्यादा मजबूती से जॉब को फिक्सचर पकड़ता है, ये भी हमें ध्यान रखना है। चलिए, यहाँ पे कह रहा है इस क्लैंप का नाम क्या है, तो हम देख रहे हैं, मैंने इसको पहचानने का तरीका आपको बताया था कि यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे दिख रहा है क्या, स्क्रू के जैसा दिख रहा है, तो यह क्या हो जाएगा, स्क्रू क्लैंप हो जाएगा। क्या हो जाएगा, स्क्रू क्लैंप हो जाएगा। कैम क्लैंप कब होगा, ठीक है, यह वाला देखिए जो फिगर है, यह भी हम लोगों ने बात किया था। इस तरह से जो नीचे स्प्रिंग लगी हुई थी, यह दो टाइप का था, एक में इस तरह से रिंच लगा हुआ था और एक में क्या लगा हुआ था, एक में नॉब लगा हुआ था। तो हम लोगों ने दोनों को पहचानने का तरीका वहां पे ध्यान दिया था कि जब हमारा स्प्रिंग टाइप का लगा और साथ में रिंच हो तो हम लोग इसको कैम क्लैम्प बोलेंगे, और क्या हो, रिंच की जगह पे यहाँ पे नॉब दे दे, जैसे टोटी में नॉब होता है घुमाने के लिए, अगर नॉब दिया हुआ है घुमाने के लिए तो उसे क्या बोलेंगे, उसे स्ट्रैप क्लैम्प बोलेंगे। क्या बोलेंगे, स्ट्रैप क्लैम्प बोलेंगे। जब नॉब दिया होगा तब क्या दिया होगा, जब नॉब दिया होगा, इसकी जगह पे रिंच की जगह पे क्या रहा है, उसकी जगह पे अगर नॉब दिया हो तब स्ट्रैप क्लैम्प बोलेंगे। ये लोग हम लोग इस चीज को पहले ही बात किए थे। उसके बाद क्या है, वेज क्लैम्प, तो यह फिगर भी आप लोगों ने पहले देखा होगा, वेज क्लैम्प वाला कोई नया नहीं है। और टॉगल क्लैम्प, यह भी पीछे क्वेश्चन में आया हुआ था। यह जो फिगर है किसका है, टॉगल क्लैम्प का है, तो यह भी हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। तो ये जितने भी आपको फिगर है सब हम लोग पहले कर चुके हैं, कुछ नया नहीं है। ठीक है, पीछे वाले पार्ट में हम लोगों ने इसको किया हुआ है। चलिए आगे क्या है, आगे कह रहा है कि मशीनिंग ऑपरेशन के दौरान कटिंग टूल को सिर्फ पकड़ना, लोकेट करना और गाइड नहीं करने के लिए। ठीक है, देखिए दौरान क्या कर रहा है, कटिंग टूल को सिर्फ पकड़ना, लोकेट करना और गाइड नहीं करने के लिए, मतलब गाइड नहीं करेगा। क्या नहीं करेगा, which device is used to hold, locate and not guide the cutting tool। थोड़ा सा यहाँ पे हिंदी इसका लग रहा है कि ट्रांसलेशन सही नहीं है। इंग्लिश में देखिए, which device is used, कौन सी डिवाइस यूज की जाती है, टू होल्ड, लोकेट, पकड़ने के लिए, लोकेट करने के लिए, लेकिन and not guide the cutting tool during machining operation. Machining operation करने के दौरान कौन सा डिवाइस यूज किया जाता है जो आपको पकड़ने के लिए, लोकेट करने के लिए, लेकिन कटिंग टूल को गाइड नहीं करने के लिए, जो कटिंग टूल को गाइड नहीं करता। यही तो मैं आपको जब यह क्वेश्चन स्टार्ट हुआ था जिग फिक्सचर का, तब भी मैंने यही चीज आपको समझाई थी। सबसे पहले यही बताया था जिग और फिक्सचर में डिफरेंस क्या है। तो वही चीज है भाई कि कौन नहीं गाइड करता है, तो हमें मालूम है फिक्सचर गाइड नहीं करता है, फिक्सचर सिर्फ और सिर्फ पकड़ने का काम करता है, जिग की अपेक्षा या ज्यादा मजबूती से पकड़ता भी है, जबकि जो जिग होता है यह कटिंग जॉब को पकड़ता भी है। यहाँ पे देखिए ये है ना, यह बेस प्लेट है, यहाँ पे हम जॉब रख देते हैं तो यह यहाँ क्लैम्प के द्वारा इसको क्लैम्प कर दिया जाता है ड्रिल प्लेट में। तो जॉब को पकड़ने के साथ साथ यहाँ पे जो ड्रिल बुश लगा हुआ है, यह क्या लगा हुआ है, ड्रिल बुश लगा हुआ है। ड्रिल जो हमारी ड्रिल बिट होगी इसमें से होकर के गुजरेगी, मतलब यह ड्रिल बुश को, ड्रिल बुश सॉरी यह ड्रिल बिट को, ड्रिल बिट क्या हो गया, कटिंग टूल हो गया, मतलब उस कटिंग टूल को गाइड किया। कौन गाइड किया, ये जो ड्रिल बुश लगा हुआ है। क्योंकि फिक्सचर में ड्रिल बुश लगे नहीं होते हैं, किसमें लगे होते हैं, जिग में लगे होते हैं। तो जिग में हमारा ड्रिल बुश लगा होता है और ड्रिल बुश हमारा कटिंग टूल को गाइड करता है। तो अगर एक ड्रिल बुश कटिंग टूल को गाइड कर रहा है, ड्रिल बुश लगा कहाँ है, हमारा ड्रिल जिग में लगा हुआ है, जिग में लगा हुआ है, इसका मतलब जिग पकड़ने के साथ साथ टूल को गाइड भी कर रहा है। ये चीज मैं आपको बता रहा था।
सी क्लैंप, तो यह देखिए यह नीचे we block है, इस पर यह जॉब पकड़ा गया है। यह क्या है हमारा नीचे जो है यह we block है, वो भी डबल लेवल वाला। इधर भी देखिए ग्रुप कटा हुआ है, इधर भी और इधर भी, दोनों साइड है, तो डबल लेवल, और साइड में ग्रुप है सिंगल, एक ही एक साइड का देखते हैं एक ही है, तो क्या हो गया double level single groups V block. और इस पर जो है यह क्या लगा हुआ है, यह लगा हुआ है हमारा you clamp. ये ऊपर वाला जो है देख रहे हैं ना, यू आकृति है ना, ऐसे है ऐसे है ऐसे, यू की जैसी आकृति है, इसलिए इसको you clamp कहते हैं। You clamp हमारा we block के साथ जॉब को उस पर क्लैंप करने के लिए, पकड़ने के लिए यूज किया जाता है। ठीक है। मशीन वाइज, तो यह जो फिगर हमने ले रखा है यह मशीन वाइज का, इसमें देख रहे हैं ड्रिल बिट है, यहाँ पे जॉब में होल किया जा रहा है, और यह हमारी पतली मशीन वाइज है। मशीन वाइज क्या होता है, मशीन वाइज की हाइट जो रहती है ना, वह हमारी जो बेंच वाइज होती है उसकी अपेक्षा कम रहती है। इससे आसानी से पहचान लेते हैं कि जो मशीन वाइज है उसकी हाइट क्या रहेगी, बेंच वाइज की अपेक्षा उसकी हाइट कम रहती है। तो ये हमारी क्या है, मशीन वाइज है। यहाँ पे देख रहे हैं मशीन वाइज में जॉब को पकड़ा गया है और यहाँ पे ड्रिल हो रहा है। मशीन वाइज है, यहाँ पे स्पिंडल घुमाएंगे, ये जबड़ा आगे पीछे होगा। और इस जॉब के नीचे हम लोगों ने क्या लगा रखा है, पैरेलल ब्लॉक, इधर भी इधर भी, जिससे कि जॉब को उचित ऊंचाई मिल सके और वह जॉब पे जब प्रेशर पड़े तो टेढ़ा ना हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है किस प्रकार का फिक्सचर में मशीनिंग के लिए भागों को पकड़ने के लिए एक आसान तरीका प्रदान किया गया। यह फिक्सचर के नाम है। फिक्सचर क्या हमें मालूम ही है, फिक्सचर का काम है जॉब को पकड़ना मजबूती के साथ। तो पूछ रहा है कि भाई ये कौन सा इसमें फिक्सचर है, क्योंकि हमने पढ़ा था कि जो फिक्सचर होता है वो मशीनिंग ऑपरेशन, मशीनिंग मेथड कह लीजिए, मशीनिंग के हिसाब से मशीनिंग, कौन सा मशीनिंग ऑपरेशन होना है या कौन सा मशीन यूज की जानी है, उस हिसाब से हमारा क्या होता है, फिक्सचर का निर्माण होता है। जैसे कि टर्निंग फिक्सचर, मतलब जिस जॉब पे हमें टर्निंग करना होगा उसमें हम क्या टर्निंग फिक्सचर बना देंगे। हमें क्या करना है, मिलिंग करना है तो मिलिंग फिक्सचर, ग्राइंडिंग करना है तो ग्राइंडिंग फिक्सचर, वेल्डिंग करना है तो वेल्डिंग फिक्सचर, मतलब जो हमें काम करना होता है उस बेस पे हम लोग अपना फिक्सचर को बना लेते हैं। यहाँ बात कर रहा है कि किस प्रकार का फिक्सचर होता है जिसमें मशीनिंग के लिए भागों को पकड़ने के लिए एक आसान तरीका है, मतलब जिसमें हम आसानी से जॉब को पकड़ सकते हैं और रिलीज कर सकते हैं। फिक्सचर तो कई टाइप के हैं अलग अलग, लेकिन कौन सा वाला ज्यादा आसान है जिसमें आसानी से जॉब को पकड़ लो और रिलीज कर लो, तो वह कौन सा होगा। तो देखिए इसमें से सबसे ज्यादा पहचाना क्या लग रहा है, वाइस फिक्सर। कौन सा? ऑप्शन बी जो है हमारा सही हो जाएगा, वाइस फिक्सचर। और यह वाला फिगर है वाइस फिक्सचर का, यह मैंने आपको पहले दिखाया भी था कि जैसे वाइस होती है उसी तरह होता है। इसके जबड़े खुलते हैं, यहाँ जॉब को लगाएंगे और यहाँ पकड़ लेंगे, तो वाइस की तरह इसमें जबड़े होते हैं, इसीलिए इसमें जॉब को पकड़ना आसान होता है अन्य की अपेक्षा। ठीक है। टर्निंग फिक्सचर, तो हम लोग ये टर्निंग वाला देख रखे हैं। ये जो फिगर है आपका किसका है, टर्निंग फिक्सचर का है। यहाँ पे देख रहे होंगे टर्निंग वाला है, यहाँ पे नीचे जॉब होता है, तो जॉब कोई क्या होता है, मैंने बताया था ना, अनियमित आकृति की कोई जॉब हो उसकी हमें क्या करना है, अगर फिनिशिंग करनी है तो इसमें देखिए टर्निंग फिक्सचर पकड़ा गया है। अब अनियमित आकृति का है तो जब यह हमारा यहाँ पे चक घूमेगा तो उसका बैलेंस खराब हो जाएगा, चक का बैलेंस खराब हो जाएगा, उसमें दोलन टाइप का होने लगेगा। तो चक का बैलेंस खराब ना हो, चक की बैलेंस करने के लिए कह लीजिए कि ये जो हमने अनियमित आकृति का जॉब लगाया इस पे, उस जॉब को संतुलन में लाने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इसके विपरीत साइड में उसी के बराबर एक वेट लगा देते हैं, जिसे हम लोग बैलेंसिंग वेट या फिर काउंटर वेट कहते हैं, बैलेंसिंग वेट या फिर काउंटर वेट के नाम से जानते हैं। तब हमारा जॉब बैलेंस हो जाता है और फिर हमारा चक संतुलन की स्थिति में आ जाता है और संतुलित होकर के चलता है। ये टर्निंग फिक्सचर है हमारा, ठीक है। उसके बाद हमारा क्या देखिए मिलिंग फिक्सचर, यह जो फिगर का है यह मिलिंग फिक्सचर का, मिलिंग मशीन पे इसको यूज किया जाएगा, मिलिंग फिक्सचर मिलिंग मशीन पे यूज किया जाएगा। देखिए इसमें क्या है, ये हमारा जॉब है, देखिए यह क्या है हमारा, ये दोनों जो हमारे जॉब है, ठीक है। और जॉब को देखिए क्लाइंब करके इसकी मदद से दबा दिया गया है, यहाँ पे पकड़ा गया है, तो ये हमारा मिलिंग फिक्सचर है। ग्राइंडिंग फिक्सचर वो ग्राइंडिंग में यूज होगा, उसका फिगर शायद नहीं है। चलिए, कौन सा भाग जिग में घटक की गलत लोडिंग को प्रतिबंधित करता है? Which part restrict incorrect loading of component in jig. Jig में जब हम कोई कंपोनेंट किसी जॉब को लगा रहे हैं तो कौन सा जिग में कौन सा वह पार्ट होता है जो जॉब को गलत तरीके से रखने में वहां पे मतलब उसको प्रतिबंधित करता है, रोकता है कि नहीं इस टाइप से नहीं रखना। या कह लीजिए दूसरे भाषा में कि जिग में कौन सा ऐसा पार्ट होता है जो कि जिग के अंदर जॉब को क्लाइंब करने में सही स्थान पर, उचित स्थान पर क्लाइंब करने में मदद करता है, कि जिग पे कहां पे जॉब को पकड़ा जाए तो इसके लिए कौन मदद करता है। तो हमें मालूम है, हम लोगों ने पहले भी बात किया था कि भाई इसमें हमारी क्या होती है, नीचे क्या बेस प्लेट होती है, बेस प्लेट से जुड़े होते हैं क्या ड्रिल प्लेट। भाई नीचे वाली मेरी क्या होती है, बेस प्लेट होती है ना। जैसे ये फिगर मैंने ले रखा है ड्रिलिंग जिग का, हमने नॉर्मल फिगर भी देखा था, या उसी का टॉप और फ्रंट टाइप का बना करके दिया हुआ है। बेस प्लेट हो गया, इसको हम लोग जिग बॉडी भी कहते थे। और ऊपर वाला क्या हो जाएगा हमारा, जो ऊपर वाली होगी हमारी ये ड्रिल प्लेट होगी या जिग प्लेट होगी, ड्रिल प्लेट या फिर जिग प्लेट भी कहते थे। और ये हमारा क्लैंप वाला इसमें फंसा दिए, इसको निकाल देंगे तो ये खुल जाएगा। तो ये हमारा क्या है, ये हमारा क्लैंप है। और इस पर यह लगा हुआ देखिए, यह ऊपर लगा हुआ है ड्रिल बुश, जो कटिंग टूल को गाइड करेगा। क्या है हमारा ड्रिल बुश, ठीक है। इतनी चीजें हो गई, ठीक है। और देखिए इसमें लोकेटर नहीं दिख रहा है, यहाँ पे देखेंगे इस वाले पार्ट में देखिए ये उसका ऊपर से दिखाया गया है, तो इसमें साफ साफ दिख रहा है कि देखिए ये बीच में क्या यह पार्ट हमारा पकड़ा गया है, जो डॉट डॉट लाइन है ना, जो ये क्या है यह डैश डैश लाइन करके दिखाया गया, ये हमारा क्या है, यही हमारा है जॉब जिसको हम लोगों ने पकड़ रखा है। जॉब कहाँ जाकर के टकराया है, यहाँ देखिए टकराया, यहाँ टकराया, यहाँ यहाँ, तो इसको बीच में कॉमन, तो ये जो चारों चीजें यह क्या है हमारी, इसको हम लोग लोकेटर कहते हैं। क्या कहते हैं, लोकेटर। यह लोकेटर ही क्या करता है, जॉब को जिग पर सही उचित स्थान पर या जिग पर सही स्थान पर फिक्स होने में मदद करता है। चाहे जिग हो या फिक्सर हो, दोनों में क्लैंप और लोकेटर होते हैं और दोनों में सेम काम होता है। क्लैंप का काम क्या है, जॉब को बांध करके रखना मजबूती से। क्लैंप बांध करके जॉब को मजबूती से जिग पर बांध करके रखेगा। क्लैंप क्या करेगा, जो जॉब है उसको मजबूती से जिग के ऊपर या फिक्सचर के ऊपर, दोनों में देखिए मैंने बताया ना जिग और फिक्सचर दोनों में क्लैंप होते हैं, तो दोनों में क्लैंप का यही काम है कि वो जॉब को जिग पे या फिक्सचर पे मजबूती से पकड़ करके रखेगा, बांध करके रखेगा, ठीक है, क्लैंप करके रखेगा। लोकेटर क्या करते हैं, तो चाहे हमारा जिग में लोकेटर हो चाहे हमारा फिक्सचर में लोकेटर हो, दोनों में काम होता है जॉब को फिक्सचर या जिग पर उचित स्थान पर लोकेट करना, स्थापित करना, कि जॉब हम कहां लगाए, कहां पे रखे, तो यह कहां पे उसे रखना, कहां सुनिश्चित स्थान रहेगा उसका, यह लोकेटर ही कंफर्म करते हैं। चलिए समझ में आया होगा। तो कह रहा है कौन सा भाग जिग में घटक की गलत लोडिंग को प्रतिबंधित करेगा? तो भाई कौन यहाँ पे लोकेटर ही तो है जो जॉब को सही जगह पे उचित स्थान पर बैठने में मदद कर रहा है। अगर सही स्थान पे नहीं जाएगा तो कौन प्रतिबंधित करेगा, कौन रिस्ट्रिक्ट करेगा? तो लोकेटर ही रिस्ट्रिक्ट करेंगे, नहीं लगने देंगे कि नहीं ऐसे नहीं लगना है। तो वहां पे क्या है, लोकेटर। ऑप्शन देखिए तो लोकेटर को लोकेटिंग पिन यहाँ पे लिखा हुआ है, दोनों एक ही बात है, लोकेटर का ही है, लोकेटिंग पिन का ही है, ठीक है, क्लियर। बाकी क्लैंप क्या है, क्लैंप आपने देखा ही, ये क्लैंप है जो कि बांधने के लिए काम करता है। गाइड प्लेट, तो देखिए बेस प्लेट में हमारा क्या, इसमें बेस प्लेट होता है, जबकि कुछ ऐसी भी हमारी होती है ना जिग वगैरह, जैसे प्लेट जिग होता है, उसमें हमारा क्या होता है, बेस प्लेट होता ही नहीं। तो कई बार यह भी क्वेश्चन में पूछता है कि कौन से वाले जिग में बेस प्लेट नहीं होता, हम लोगों ने इस टाइप का क्वेश्चन पीछे किया भी था। जबकि प्रेस फिट बुश क्या है, तो यह वह बुश होता है जिसको एक बार लगा दिया जाता है तो हम फिर जॉब में से निकालते नहीं है। प्रेस फिट बुश में क्या था कि एक बार हम लोग लगा दिया अगर जिस जिग में तो दोबारा निकालेंगे नहीं, जबकि रिन्यूएबल बुश ऐसा था कि जिसे लगाया जाता था और फिर निकाला भी जा सकता था, जैसे जैसे जरूरत पड़ेगी उस हिसाब से हम चेंज कर सकते थे। रिन्यूएबल वाले में भी हम लोग कौन सा दो पढ़े थे, स्लिप बुश और फिक्स बुश। स्लिप वाला क्या था, जहां पर एक से अधिक संख्याएं, एक ही स्थान पर एक से अधिक संख्याएं, एक से अधिक ऑपरेशन करना हो, अलग अलग ऑपरेशन एक ही स्थान पर करना हो, तब हम लोग स्लिप बुश कर रहे थे, तो स्लिप करके तुरंत चेंज कर ले रहे थे। और जहां पर एक स्थान पर एक ही ऑपरेशन करना, मतलब एक जगह पर बस ड्रिल ड्रिल किए जा रहे हैं, तो ऐसे जगहों पर फिक्स बुश वाला कर रहे थे। उसके बाद एक और था लाइनर बुश, उसकी भी हम लोग बात किए थे। लाइनर बुश कहाँ यूज किया जाता था, तो जहां स्लिप बुश हम लोग लगाते थे, क्योंकि स्लिप बुश में बार बार हम लोग बुश को लगा रहे थे, निकाल रहे थे, तो इससे प्लेट का हमारा जो ड्रिल जिग है, ड्रिल जिग प्लेट है या कह लीजिए ड्रिल प्लेट है, उसका साइज होल बढ़ जाता, तो पूरी प्लेट बदलनी पड़ती, खराब हो जाता हमारा जिग। तो हम लोग क्या किए थे, जो स्लिप बुश था उसको लगाने से पहले उसमें लाइनर बुश लगा दे रहे थे, फिर उसमें स्लिप बुश लगा रहे थे, निकाल रहे थे। तो ये हमारी बात पहले हो चुकी है, ठीक है। चलिए आगे क्या है, जिग का प्रकार क्या है, यह जिग दे रखा है, पूछ रखा है इसका प्रकार क्या है। देखिए यह भी पहले हम लोग क्वेश्चन देख चुके हैं कि इसको यहाँ पे बाहर खींचते हैं, फिर इस प्लेट को घुमा के अगले होल में, फिर अगले होल में, फिर अगले होल में कर देते हैं। मतलब जहाँ पे एक्यूरेटली होल करना हो बराबर स्थान पे, स्पेस मतलब समान बराबर स्थान पे, बराबर बराबर दूरी पे एक समान होल करना हो उस टाइप के काम के लिए, या फिर क्या कह लीजिए किसी वृत्ताकार प्लेट के परिधि पर होल करना है, तो ऐसे कामों के लिए हम लोग जिग ये वाला यूज करते हैं। कौन सा जिग, इसे इंडेक्सिंग जिग कहते हैं। क्या कहते हैं, इंडेक्सिंग जिग कहते हैं, ठीक है। पोस्ट जिग क्या है, तो यह वाला दिख रहा होगा आपको फिगर, यह जो है किसका है, पोस्ट जिग का फिगर है। किसका है, पोस्ट जिग का है, ठीक है। पोस्ट जिग में हमने बात किया था कि इसकी पोस्ट को हम लोग कोशिश करते हैं कि जितनी जरूरत हो उतने हिसाब से लंबा और थोड़ा छोटा रहे, जिससे कि हल्का रहेगा तो इसे उठा करके और उसके सहारे जो आपको सपोर्ट देना आसान रहेगा।
प्लेट जिग, तो यह वाला जो फिगर आपको दिख रहा है यह किसका है, प्लेट जिग का है। देख रहे हैं यहाँ पे ड्रिल बुश लगा हुआ है जिससे कि हमारा कटिंग टूल को गाइड कर सके। प्लेट जिग में क्या होता है, नॉर्मल प्लेट होती है, इसमें बेस प्लेट नहीं होता है, इसमें बेस प्लेट नहीं होता, नॉर्मल प्लेट रहती है। देखिए यहाँ पे प्लेट है, यहाँ पे जॉब को रखा गया है। यह लोकेटर है, लोकेटर जॉब को उचित स्थान पर बैठने में मदद कर रहे हैं और एक क्लैंप के द्वारा हम लोग ने जॉब को पकड़ रखा है। और यह जो ड्रिल बुश होगा यह क्या करेगा, कटिंग टूल को गाइड करेगा। और एंगल प्लेट जिग, तो यह वाला देखिए, यह जो फिगर है एंगल प्लेट जिग का है, किसका है, एंगल प्लेट का। देख रहे हैं ना, 90 डिग्री पे, 90 डिग्री पे है एंगल प्लेट जिग। तो यह जो 90 डिग्री वाला होता है, यहाँ पे एक पार्ट यहाँ लगा करके इस पे ड्रिल बुश लगा देते हैं और यह हमारा काम करता है। किसी जॉब पे जब 90 डिग्री पे करना हो हमें होल वगैरह, तब यह काम आता है हमारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है मिलिंग फिक्सचर के बेस प्लेट के निचले भाग में टेनन्स क्यों प्रदान किए जाते हैं। देखिए इसको भी मैंने जब पहले हम लोग स्टार्ट किए थे ना, तो मैंने इसलिए आपको जिग और फिक्सचर में डिफरेंस और उनके बारे में आपको पहले ही बता दिया था। ये जो हमारा होता है मिलिंग फिक्सचर, इसकी बेस प्लेट की बात कर रहा है, तो यह मैंने बेस प्लेट का उसका फिगर ले रखा है। बेस प्लेट में हमारे स्लॉट कटे होते हैं और यहाँ पे दिया गया होता है या टेनन। तो दोनों का मैंने आपको पहले काम भी बताया था कि इनका काम क्या है। एक बार मैं और दोबारा आपको रिवीजन करा देता हूँ कि जो मिलिंग फिक्सचर होते हैं वहां बेस प्लेट में यह टेनन क्यों होता है। ऑप्शन देखिए, टूल को गाइड करने के लिए। क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में नाम ले रहा है फिक्सचर और ऑप्शन में दे रहा है गाइड करना। संभव है? हमने बात किया था भाई, गाइड करने की बात तब आएगी जब जिग होगा ना, जब जिग होता तब हम गाइड होने की बात करते, जिग तो है नहीं। और हमने पढ़ा था कि फिक्सचर टूल को गाइड नहीं करता, वो सिर्फ और सिर्फ पकड़ने और क्लैम्प करने का काम करता है। पहला ऑप्शन तो ऐसे ही नहीं सही हो सकता, तो इसको हम लोग कट करेंगे भाई इसका कोई मतलब नहीं है, ठीक है, इसका कोई मतलब नहीं है। अगला कह रहा है फॉर क्लैंपिंग पर्पज, यह भी मैंने आपको बताया क्लैंपिंग करने के लिए, जो आपको पकड़ने के लिए हम लोग क्या करते हैं, क्लैंप यूज करते हैं। जिग या फिक्सचर दोनों में क्लैंप होता है और क्लैंप का काम होता है जॉब को मजबूती से पकड़ करके रखना। यह भी ऑप्शन सही नहीं होगा, ठीक है। आगे क्या कह रहा है, आगे कह रहा है for balancing workpiece, workpiece को संतुलित करने के लिए। ये वाला हम लोगों ने पढ़ा था फिक्सचर में, लेकिन आपको याद होगा वह टर्निंग फिक्सचर में था, या मिलिंग फिक्सचर है। हमने टर्निंग फिक्सचर में पढ़ा था कि जो अनियमित आकृति की जॉब होती है उससे हमारे कह लीजिए चक का संतुलन बिगड़ जाता है, तो उस चक को उसको संतुलित करने के लिए जो अनियमित आकृति की जॉब है उसके विपरीत साइड में हम लोग एक वेट लगाते हैं, जिससे कि वो इरेगुलर जो जॉब है वह संतुलित हो सके, और उस वेट को हम लोग काउंटर वेट या बैलेंसिंग वेट कहते थे। तो इसका भी कोई मतलब नहीं है यहाँ पे। अब बचा क्या, लास्ट ऑप्शन बचा कि फिक्सचर को सही तरह से लोकेट करने के लिए। बिल्कुल सही बात है कि जो टेनेंस होता है क्या, फिक्सचर को सही तरह से लोकेट करने के लिए। बात को समझिएगा, मैंने आपको बताया था लोकेटर, लोकेटर क्या करता है, जॉब को फिक्सचर के ऊपर सही जगह पे लोकेट करने के लिए यूज किया जाता है। मैं क्या कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं कि जो फिक्सचर होता है जिसपे जॉब को पकड़ा जाता है, उस पर फिक्सचर पे जो जॉब है वो सही जगह पर स्थापित हो सके, लोकेट हो सके, उसके लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं लोकेटर, ठीक है। फिक्सचर पे जॉब को सही जगह पे लोकेट होने के लिए लोकेटर, और उस फिक्सचर को जो फिक्सचर पे हमने जॉब को पकड़ लिया, जॉब को लोकेट कर दिया सही जगह पे, कौन? लोकेटर ने कर दिया। अब जो हमारा फिक्सचर है अब उसको मशीन टेबल पे पकड़ेंगे ना, तो फिक्सचर हमारा जो मशीन हमारा मिलिंग फिक्सचर है, तो जो हमारा फिक्सचर है वो मिलिंग मशीन पे उसके मशीन टेबल पे सही जगह पे पकड़ा जाए, वो कौन सुनिश्चित करेगा? तो वो काम करता है कौन? टेनन। टेनन फिक्सचर को सही स्थान पर लोकेट करता है, ठीक है। तो ऑप्शन डी सही हो जाएगा कि जो बेस प्लेट में टेनन दिया गया होता है यह क्या करता है, यह फिक्सचर को मिलिंग मशीन के टेबल पे सही जगह पर लोकेट होने में मदद करता है, जबकि लोकेटर जॉब को फिक्सचर पे लोकेट होने में मदद करता है। इस पॉइंट को नोट कीजिएगा, ठीक है। और ये जो स्लॉट कटे होते हैं, स्लॉट का काम क्या है, तो जो स्लॉट होते हैं हमारे, ये मिलिंग फिक्सचर जो हमारा होता है ना, तो मशीन टेबल पे क्लैंपिंग के काम आते हैं मजबूती से। भाई फिक्सचर को मशीन टेबल पे क्लैंप करने के लिए स्लॉट है, और फिक्सचर पे जॉब को क्लैंप करने के लिए क्लैंप लगा होता है, जो कि हम लोग वेज क्लैंप या टॉगल क्लैंप, लैच क्लैंप जो भी हम पढ़ रहे हैं वो सब है, ठीक है। तो ये बात को समझ में आई बात, जॉब को फिक्सचर पे हमें क्लैंप करना है तो सब क्लैंप यूज किए जाएंगे, लेकिन फिक्सचर को मशीन टेबल पे क्लैंप करना है, किसी मशीन के ऊपर क्लैंप करना है, तब हम लोग ये स्लॉट इसलिए कटा होता है उसके लिए, ठीक है। आगे चलेंगे। आगे कह रहा है कि ड्रिल जिग में ड्रिल बुशेस का उद्देश्य क्या है। देखिए मैं आपको कई बार ये चीज बता चुका, इसका तो आपको अब तक आंसर कर लेना चाहिए कि भाई ये जो ड्रिल जिग है इसमें ड्रिल बुश क्या काम करता है, तो ड्रिल बुश हमारा कटिंग टूल को गाइड करता है। ऑप्शन देखिए, कटिंग टूल को गाइड करना ड्रिल जिग का काम है। पहला बेस प्लेट को सपोर्ट प्रदान करने के लिए तो होगा नहीं, टू सपोर्ट ड्रिल प्लेट, भाई ड्रिल प्लेट है हमारी सब सपोर्ट के तो बेस प्लेट के सारे टिके हुए, ये भी नहीं होगा। To locate and guide cutting tool, वही चीज है, कटिंग टूल को गाइड करना और लोकेट करना। यह क्या है लास्ट में जॉब के मूवमेंट को रोकने के लिए, तो इससे कोई मतलब नहीं भाई। यह जो ड्रिल बुश है हमारा क्या करेगा, कटिंग टूल को गाइड करता है, लोकेट करता है कि कौन से स्थान पे चलना है। मार्किंग की जरूरत नहीं होती, यह भी ध्यान देना है। जो हमारा ड्रिल जिग होता है ना, ड्रिल जिग में हमें जॉब पे मार्किंग करने की जरूरत नहीं होती है, क्योंकि जो उसमें ड्रिल बुश होता है वह खुद टूल को गाइड कर देगा, लोकेट कर देगा। लेकिन जो फिक्सचर होता है, क्योंकि उसमें ड्रिल जिग वगैरह सॉरी ड्रिल बुश वगैरह नहीं लगे होते हैं, तो फिक्सचर में हमारा क्या होता है, फिक्सचर में हमें मार्किंग की आवश्यकता पड़ती है। ड्रिल जिग में या जिग में कहिए मार्किंग की आवश्यकता नहीं होती है। अगला कह रहा है इस फिक्सचर का नाम बताइए, यह फिक्सचर दे रखा है। तो जैसे हमारा जिग में इंडेक्सिंग जिग था, वैसे ही फिक्सचर में इंडेक्सिंग फिक्सचर यूज किया जाता है जब किसी जॉब पे बराबर दूरी पे हमें क्या करना हो, मशीनिंग करना हो, एक समान दूरी पे बराबर दूरी पे मशीनिंग करना होता है। जैसे कि यहाँ देखिए क्या है, गियर, जैसे किसी प्लेट पे गियर के दांते काटने तो यह बराबर बराबर दूरी पे ना भाई, बराबर दूरी पे यह दाता इतना गैप बराबर दूरी पे रहेगा तभी काम हो पाएगा। तो ऐसे कामों के लिए या फिर इस टाइप का हमें हेक्सागन बनाना हो या इस टाइप से कीवे काटना हो तो हम इसी पे करते हैं, किस पे, इंडेक्सिंग फिक्सचर पे। इसमें यह प्लेट होती है, स्क्रू टाइप होता है, इसको खींचिए, इसको अलग अलग घुमाते हैं। जैसे इसमें मान लीजिए 50 दांते काटने हैं तो इस प्लेट में 50 होल रहेंगे बराबर दूरी पे, एक घुमा के अगला घुमा करके उसमें फंसाएंगे, फिर अगले पे फंसाएंगे और इस तरह से प्लेट पे बराबर दूरी पे वो दाता काटता जाएगा। तो क्या है हमारा इंडेक्सिंग फिक्सचर है, ऑप्शन डी आपका सही हो जाएगा, इंडेक्सिंग फिक्सचर।
वाइस फिक्सचर कौन सा है, तो यह वाला अभी फिगर अभी हम लोगों ने देखा था कि भाई सबसे आसानी से हम लोग वाइस फिक्सचर पे किसी जॉब को पकड़ सकते हैं और खोल सकते हैं, आसान में यही होता है। सॉलिड फिक्सचर का फिगर तो यहाँ पे नहीं है। सॉलिड फिक्सचर हमारा यह भी हमारा छोटे जॉब के लिए, देखिए वाइस फिक्सचर भी छोटे जॉब वगैरह के लिए होता है और सॉलिड फिक्सचर भी हमारा क्या छोटे जॉब वगैरह के पकड़ने के लिए यूज किया जाता है। प्लेट फिक्सचर, ये वाला जो फिगर आपको दिख रहा है नॉर्मल प्लेट है और इसमें पकड़ने की व्यवस्था दी गई है, तो ये हमारा प्लेट फिक्सचर होगा। अगला देखते हैं, ये कह रहा है एल्युमिनियम धातु का रंग क्या है, एल्युमिनियम धातु किस कलर की होती है। एल्युमिनियम के आपने वायर देखे होंगे भाई, जो बिजली वगैरह आती है नॉर्मली पोल वगैरह पे जो वायर लगे होते हैं मोटे मोटे थे, तो देखेंगे वो कैसा दिखता है, बिल्कुल व्हाइट तो होता नहीं है, व्हाइट मतलब सफेद दूध जैसा तो दिखता नहीं है, व्हाइट टाइप का रहता है, लेकिन थोड़ा उसमें क्या भूरा पल्ली हुए कह लीजिए या कह लीजिए थोड़ा डल टाइप का दिखता है। क्यों? क्योंकि वो पूरा प्योर व्हाइट नहीं होता, वो कौन सा कलर होता है, व्हाइट is grey होता है। भाई एल्युमिनियम को वायर आपने देखा होगा तो बिल्कुल सफेद तो चमकता नहीं है दूध की तरह, वो कैसा होता है, थोड़ा धूमिल टाइप का दिखता है, थोड़ा डल टाइप का दिखता है। इसका मतलब व्हाइटिश है लेकिन पूरा व्हाइट नहीं, उसमें थोड़ा ग्रे है, तो इसलिए व्हाइट is grey. कौन सा कलर का हो जाएगा एल्युमिनियम का, व्हाइट is grey. ठीक है, ये हमारा बॉक्साइट एक्ट से प्राप्त होता है, कई बार पूछता है एल्युमिनियम का, अभी आगे हम लोग पढ़ेंगे। ये पीला कौन सा होगा, तो ब्रास, जो ब्रास होता है ना लगभग पीला कलर का होता है। ब्रांज होता है तो लाल से लेकर के पीला तक मिलता है। रेडिश जो होता है, रेडिश कह लीजिए या फिर गुलाबी रंग के टाइप का, ये हमारा कॉपर होता है। कॉपर वाला जो होता है ना वो थोड़ा लाल टाइप का, लाल सा या फिर गुलाबी कलर का लिए हुए रहता है। और सिल्वेरी व्हाइट जो होता है हमारा, ये टीन होता है, रांगा जो होता है, रांगा होता है या जो टीन होता है, यह किस कलर का होता है, सिल्वेरी व्हाइट कलर का होता है। तो हमने सबका देख लिया। यहाँ पे पूछा था एल्युमिनियम का, तो एल्युमिनियम व्हाइट is grey colour का होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। किस अयस्क से सीसा धातु उत्पन्न होता है? देखिए अयस्क की बात किया, अयस्क को हम लोग ओर कहते हैं। क्या कहते हैं? ओर इंग्लिश में बोलते हैं, या अयस्क। अयस्क होता क्या, पहले थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं फिर क्वेश्चन करने में मजा आएगा। देखिए अयस्क क्या होता है, तो अयस्क का मतलब है ना और जिससे उसको हम लोग प्राप्त करें खनिज पदार्थ। ठीक है, जैसे किसकी बात कर रहा है, सीसा की बात कर रहा है, या एल्युमिनियम की आप बात कर लीजिए, आप कॉपर की बात कर लीजिए, तो क्या कॉपर का कोई पेड़ होता है या एल्युमिनियम का कोई पेड़ होता है कि नहीं? भाई ये एल्युमिनियम का पेड़ है, इस पे से एल्युमिनियम के फल लग गए, आपने उसे तोड़ लिया और ला करके उसे तार के रूप में फैला लिया। भाई तार या एल्युमिनियम जो पदार्थ है या जो कॉपर है, इसका कोई पेड़ नहीं होता। ये कहाँ से मिलता है? तो यह हमें कहीं पे खुदाई किया जाता है, खनिज पदार्थ के रूप में मिलते हैं। जहां पे खुदाई किया जाता है तो ऐसा भी नहीं है कि हम यहाँ पे खोद रहे हैं, यहाँ पे जमीन की खुदाई हुई या कहीं पहाड़ों पे चट्टानों पे हमने खुदाई की और वहां से नीचे से हमें ढेर सारा एल्युमिनियम निकल गया, तो कहीं से ढेर सारा कॉपर निकल गया और हम घर पे लेके आकर के तार बना रहे हैं उसका। ठीक है, ऐसा भी नहीं है। तो वह कैसे मिलता है? तो वह जो मिलता है एल्युमिनियम या जो हमारे कॉपर हैं, वह खुदाई करने पे खनिज पदार्थ में जिस रूप में प्राप्त होते हैं वह अशुद्ध मिलते हैं। मतलब शुद्ध रूप में हमें एल्युमिनियम नहीं मिलता है, उसमें कुछ अशुद्धियां मिली होती है। तो जब हमारा एल्युमिनियम जो खनिज पदार्थ है, जो मतलब खुदाई करने पे हमें जो मिला, जिस अशुद्धि के रूप में मिला, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? अयस्क बोलते हैं। जो हमें उस अशुद्धि के रूप में मिलता है उसको क्या बोलते हैं? अयस्क बोलते हैं। फिर जब अयस्क को शुद्ध करते हैं, उसमें से अशुद्धियों को अलग कर देते हैं, तब उसमें से हमें क्या प्राप्त होता है? एल्युमिनियम, कॉपर, जिसका भी होगा वो चीजें हमें मिलेंगी। तो बॉक्साइट समझ में आया? सॉरी, अयस्क समझ में आया? अयस्क क्या है? खनिज पदार्थ है जो मतलब मेन रूप से हमारा वह जो धातु चाहते हैं वह धातु नहीं होती, उसमें शुद्धियां मिली होती है। तो उस खनिज पदार्थ को जो खुदाई करने पे हमें प्राप्त होता है उसी को अयस्क बोलते हैं। जब उसे शुद्ध किया जाता है तो उसमें से हमें कुछ परसेंटेज, कुछ मात्रा के रूप में हमें क्या मिलता है, जो धातु होती है वो हमें प्राप्त होती है। जैसे कि यहाँ पे पायराइट है और मैलेकाइट है। तो जो पायराइट अयस्क है, जो मैलेकाइट, कहने का मतलब जब हम खुदाई करेंगे ना जमीन में तो वहां से हमें क्या मिलेगा? मैलेकाइट मिलेगा, पायराइट मिलेगा, ना कि तांबा मिलेगा। जब मैलेकाइट पायराइट किसके अयस्क है, तो यह दोनों जो है ना, यह जो दोनों हैं, यह दोनों कॉपर के अयस्क हैं। किसके अयस्क हैं? कॉपर के, तांबा। कहने का मतलब है जब खुदाई की जाएगी तो वहां से हमें पायराइट और मैलेकाइट मिलेगा, ना कि तांबा मिलेगा। तो पायराइट या मैलेकाइट जब मिलेगा तो जब अयस्क के रूप में, इसी को अयस्क कहते हैं। मान लीजिए पायराइट अयस्क मिल गया खुदाई करने पे, अब जब हम इसको शुद्ध करेंगे, अशुद्धियां इसमें से निकालेंगे, तब हमें उसमें से क्या होगा, कुछ परसेंटेज हमें तांबा का प्राप्त होगा। वैसे मैलेकाइट से भी होगा। तो मैलेकाइट जहां पर मान लीजिए हमने खुदाई किया, हमें मैलेकाइट मिल गया, तो जो मैलेकाइट मिला हुआ कहलाएगा कॉपर का अयस्क कहलाएगा। अब हम जब मैलेकाइट को शुद्ध करेंगे तो इसमें से हमें 55%, कितना, 55% तांबा मिलेगा, बाकी सब बेकार निकल जाएगा, शुद्धि निकल जाएगी। क्या मिलेगा? मैलेकाइट मान लीजिए आपके पास 1 किलो मिला, मतलब 1000 ग्राम का मिला आपके पास, तो उसमें से 550 ग्राम ही हमें तांबा मिलेगा। ठीक है। अगर मान लीजिए आपको पायराइट के रूप में अयस्क मिल गया कॉपर वाला, तो इसमें से कॉपर हमें 32% मिलेगा। ये चीज है, पायराइट से और कम प्राप्त होता है। ये जो अयस्क है, पायराइट अयस्क से हमें कॉपर कम मात्रा में 32% ही मिलता है, मैलेकाइट से ज्यादा मिलता है, 55% मिलता है। बॉक्साइट, तो बॉक्साइट से हमें क्या, एल्युमिनियम, मतलब जब कहीं पे खुदाई की जाएगी ना तो वहां पे क्या होगा, हमें एल्युमिनियम, जो एल्युमिनियम है आपका, एल्युमिनियम नहीं मिलेगा, क्या मिलेगा, बॉक्साइट मिलेगा। और बॉक्साइट को हम लोग क्या करते हैं, फिर शुद्ध करते हैं। कैसे करते हैं, तो जो बॉक्साइट है उसको हम लोग जब उससे एल्युमिनियम ऑक्साइड अलग करेंगे, बॉक्साइट से क्या अलग करेंगे, एल्युमिनियम ऑक्साइड अलग करेंगे। तो जब हम लोग एल्युमिनियम ऑक्साइड बॉक्साइट से अलग करते हैं तब क्या होता है कि वह से हमें एल्युमिना नामक पदार्थ प्राप्त होता है। जब हम क्या करेंगे, बॉक्साइट से एल्युमिनियम ऑक्साइड को, बॉक्साइट से क्या अलग करते हैं, एल्युमिनियम ऑक्साइड को, एल्युमिनियम ऑक्साइड को अलग किया जाता है। जब इसको अलग करेंगे तो हमें मिलेगा क्या, एल्युमिना, एल्युमिना नामक पदार्थ प्राप्त होता है। क्या मिलता है, एल्युमिना नामक पदार्थ मिलता है। अब एल्युमिना को हम लोग इलेक्ट्रोलाइट विधि से शुद्ध करेंगे तब एल्युमिनियम मिलेगा। किससे, इलेक्ट्रोलाइट विधि या फिर बेयर प्रोसेस भी होता है। दो विधियां हैं, इलेक्ट्रोलाइट विधि से कीजिए या फिर बेयर प्रोसेस के द्वारा। जब हम इन दोनों विधि में से किसी एक से शुद्ध करेंगे तब हमें क्या मिलेगा, एल्यूमिनियम मिलेगा।
तो ये प्रोसेस है, ये प्रोसेस है एल्युमिनियम प्राप्त करने का, ठीक है। देखिए जो कॉपर प्राप्त होता है ना, इसका जो गलनांक होता है 1083 डिग्री सेल्सियस रहता है, जबकि यहीं पे एल्युमिनियम की बात करें तो 660 डिग्री सेल्सियस गलनांक, मतलब इस टेम्परेचर पे गल जाता है। कौन? जो एल्युमिनियम है वह 660 डिग्री सेल्सियस पे हमारा क्या होगा, पिघल जाएगा या गल जाएगा आप कह सकते हैं, ठीक है। अब बात रह जाती है किसकी, अब लास्ट ऑप्शन रह गया आपका गैलेना। आप तो सोचना ही नहीं कौन सा ऑप्शन सही होगा, अपने आप आपको पता चल गया होगा कि जो अयस्क है हमारा क्या सीसा धातु उत्पन्न हो रही है, किससे मिलेगा वह, गैलेना से मिलेगा या फिर कलर चेंज कर लेते हैं थोड़ा, गैलेना से मिलेगा या फिर लेड ग्लांस, लेड सल्फाइड से मिलता है, या भी अयस्क के रूप में मिलते हैं, ठीक है, या फिर लेड ग्लांस। इन तीनों से हमें क्या प्राप्त होता है, सीसा प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है, सीसा प्राप्त होता है। जो सीसा का गलनांक है हमारा यह कितना है, 327 डिग्री सेल्सियस। तो सबका मैंने आपको गलनांक भी बता दिया, ठीक है। ऑप्शन यहाँ पे कौन सा सही हो गया कि सीसा धातु कौन से अयस्क से प्राप्त होगी, गैलेना से प्राप्त होगी। इसके अलावा यह लेड सल्फाइड और लेड ग्लांस से भी मिलता है, यह भी अयस्क है हमारे सीसा के। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है सीसा, टीन, तांबा, एंटीमनी के मिश्र धातु का नाम क्या है। बहुत आसान क्वेश्चन, आसान मैं इसलिए कह रहा हूं कि जब इसके पहले हम लोग क्वेश्चन सॉल्व कर रहे थे बियरिंग वाला, जब बियरिंग के क्वेश्चन आए थे हम लोग वहां पे बियरिंग का मेटल पढ़े थे, व्हाइट मेटल का नाम आया था, व्हाइट मेटल का नाम याद होगा आप लोगों को आया था। तो हम लोग वहां पे पढ़े थे कि व्हाइट मेटल हमारा बियरिंग, व्हाइट मेटल की बियरिंग बनाई जाती है, लेकिन कुछ व्हाइट मेटल टीन आधारित होते हैं जिन्हें हम लोग बैबिट मटेरियल कहते हैं। क्या कहते हैं? बैबिट मटेरियल कहते हैं। और उसमें कौन कौन सा मटेरियल होता है ये चीज मैंने आपको बताई थी। क्या बताया था कि भाई कॉपर, टीन, लेड और एंटीमनी, कॉपर, टीन, लेड और एंटीमनी मिला करके बैबिट मेटल बनाया जाता है। मतलब जो व्हाइट मेटल है, व्हाइट मेटल में अगर व्हाइट मेटल हमारा टीन आधारित है तो वह बैबिट मटेरियल कहलाता है, जिसमें हमारा कॉपर, टीन, लेड और एंटीमनी मिला होता है। मैं पहले ही बता चुका हूं आप लोगों को। तो ऑप्शन क्या बैबिट मेटल जो है वो सही जाएगा, ऑप्शन सी। यह बियरिंग बनाने के लिए भी यूज किया जाता है, ठीक है। बाकी ब्रॉन्ज है आपका कांसा, तो यह कैसे बनता है तो आपको शायद याद हो कि कॉपर प्लस टीन, टीन लगभग 5 से 30% तक रह रहा है। कितना? 5 से 30%। तो कॉपर और टीन को जब हम लोग मिलाते हैं आपस में तो हमें मिलता है क्या? ब्रॉन्ज। क्लियर। जबकि यहीं पे ब्रास की बात कर देता तो उसको भी देख लेते हैं। ब्रास का मतलब पीतल, ब्रास का मतलब क्या? पीतल। पीतल तो यह बनता है हमारा कैसे? कॉपर प्लस जिंक को मिलाने पे। चलिए ग्लाइडिंग मेटल है, तो ग्लाइडिंग मेटल एक तरह का हमारा पीतल का ही एक परसेंटेज के आधार पर बदला हुआ धातु है, ठीक है। जो ग्लाइडिंग मेटल है ये किसका है? ये उसी का एक तरह से इलाज समझ लीजिए, कॉपर का, ठीक है। यह क्या हो जाएगा इसमें, जब हमारा कॉपर 95% हो और जिंक 5% हो तो हमारा क्या, इन दोनों को मिलाने पे बनता है हमारा क्या? ग्लाइडिंग मेटल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे।
अगला है मुंज धातु। मुंज धातु में तांबा और जस्ता का अनुपात क्या है? ठीक है, किसमें? मुंज मेटल में पूछ रहा है कि कॉपर का और जिंक का अनुपात क्या होता है। यह बात कर रहा है किसकी? मुंज मेटल की बात कर रहा है। ठीक है, तो यह सब हमारे किसके? कॉपर के अलावा में हमारा ब्रास आता है और उसी के अंतर्गत ये सब है। तो कॉपर और जिंक की बात कर रहा है तो कॉपर जिंक मिलाने पे हमारा क्या बनता है? अभी मैंने आपको जस्ट पीछे बताया, कॉपर जिंक मिलाने पे बनेगा ब्रास, जिसे हम लोग कहते हैं पीतल। ठीक है, तो यहाँ पे कह रहा है कि मुंज मेटल, तो देखिए कॉपर और जिंक को अलग अलग परसेंटेज मिलाने पे अलग अलग मटेरियल तैयार होते हैं। जैसे कि 70-30, अगर कॉपर को हम लोग 70 मिला दें और जिंक को 30%, कॉपर 70% हो और जिंक 30% हो, इस अनुपात में अगर कॉपर जिंक को मिला दिया जाए, कॉपर जिंक ब्रास बनाते हैं। लेकिन ये कौन सा ब्रास बनाएगा? तो ये जो ब्रास बनाएगा उसको बोलेंगे हम लोग कार्ट्रिज ब्रास। क्या बोलेंगे? Cartridge brass. और वहीं पे अगर कॉपर को 60 और 40, मतलब कॉपर प्लस जिंक, कॉपर 60% हो और जिंक 40, कॉपर क्या हो 60 हो और जिंक 40 हो, इस मात्रा में मिला दिया जाए तो क्या बनेगा? तब बनता है वह मुंज मेटल। क्या बनता है? यही हमारा बनता है क्या? मुंज मेटल। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, यह 57-43 वाला नहीं होता है अनुपात, 63-37 होता है। अगर 63 और 37 में, मतलब कॉपर हमारा कितना हो 63% हो और जो जिंक है हमारा वह कितना हो 37% हो, इस अनुपात में अगर हमारे मिले हुए हैं तो यह जो बनाता है उसे कहते हैं बेसिक ब्रास। क्या बोलते हैं? बेसिक ब्रास बोलते हैं, या फिर रिवेट ब्रास भी बोला जाता है। क्या? रिवेट ब्रास भी बोला जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अगला कह रहा है बॉक्साइट अयस्क किस धातु को निकाला जाता है? मुझे नहीं लग रहा है क्वेश्चन मुझे बताने की जरूरत है, आप लोगों को आंसर अब तक आ जाना चाहिए कि भाई जो हमारा बॉक्साइट अयस्क किससे मिलेगा, जल्दी से बताइए, क्योंकि अब तक मुझे नहीं लग रहा है इसमें बहुत ज्यादा वैसी डाउट वाली बात है। भाई बॉक्साइट अयस्क हमारा एल्युमिनियम से मिलेगा। अभी जस्ट मैंने आपको पीछे बताया कि एल्युमिनियम हमारा नहीं, वो बॉक्साइट के रूप में रहता है। फिर एल्युमिनियम से हम क्या, बॉक्साइट से एल्युमिनियम ऑक्साइड को अलग करते हैं, एल्युमिना नामक पदार्थ मिलता है। एल्युमिना को जो एल्युमिना मिलेगा उसको इलेक्ट्रोलाइट विधि से या बेयर प्रोसेस से शुद्ध किया जाता है, तब जाकर के हमें एल्युमिनियम प्राप्त होता है। ठीक है, बाकी कॉपर कैसे मिलेगा, तो इसकी भी बात हुई थी कि भाई पाइराइट से और मैलेकाइट से। मैलेकाइट से हमारा 55% जो है कॉपर प्राप्त होता है और पायराइट से 32%। ये इसके अयस्क हो गए कॉपर के। ठीक है, बाकी जिंक के, देखिए जिंक में हमारा क्या होगा, जिंकाइट। ठीक है, जिंक ब्लेंड।
कैलेमाइन और फ्रैंकिनाइट। ये तीन चार अयस्क है जिससे हमें क्या प्राप्त होता है, इन चारों अयस्क से हमें मिलता है क्या, जिंक मिलता है चारों से, ठीक है। किस मात्रा में मिलता है, तो इससे जो होगा हमारा जिंकाइट ना, जिंकाइट से जो हमें जिंक प्राप्त होता है वो 80% प्राप्त होता है, जबकि जिंक ब्लेंड से हमारी बात किया जाए तो लगभग 67% मिलता है, और वहीं पे कैलेमाइन से 54% और फ्रैंकिनाइट से बहुत कम मिलता है 6.18%। शायद दिख रहा होगा, एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। हाँ ठीक है, दिख रहा है, इसको नोट कर लीजिएगा ना। इससे जो है सबसे कम किससे मिल रहा है, फ्रैंकिनाइट से मिल रहा है, बाकी 80, 67 और 54। और जो ब्रास है तो ब्रास कैसे, तो आपको मालूम है या तो कॉपर और जिंक, मतलब जो या अयस्क है इनसे, इस वाले अयस्क से जिंक मिल जाएगा, इन दोनों अयस्क से कॉपर मिल जाएगा। तो कॉपर जिंक को जब आपस में मिलाते हैं तब हमें क्या मिलता है, ब्रास मिलता है, पीतल मिलता है। चलिए, पेंट बनाने में किस धातु का उपयोग किया जाता है भाई, पेंट बनाने के लिए, ठीक है। तो पेंट बनाने के लिए जो धातु हम लोग यूज करते हैं, पेंट में चमक होती है ना, पेंट कैसा होता है भाई, चमक होता है, जहां लगा देते हैं हमारी दीवारों पे चमक आ जाती है। तो पेंट में जो हम लोग धातु यूज करते हैं वो यूज करते हैं क्या, सीसा, लेड धातु। ऑप्शन बी आपका सही हो जाएगा, ठीक है, सीसा या लेड धातु कह लीजिए। लास्ट क्वेश्चन आज का हमारा कह रहा है, क्या क्वेश्चन है कि किस प्रकार का बेल्ट ड्राइव संचालित शाफ्ट ड्राइव के लिए विरोध को घुमाएगा। विरोध को घुमाएगा मतलब कि विपरीत दिशा में घुमाएगा। विरोध का मतलब क्या, विपरीत दिशा में घुमाएगा, विपरीत दिशा में। ऊपर पढ़िए तो समझ में आएगा। Which type of belt drive the driven shaft will rotate in opposite direction to drive shaft. Drive shaft के अपोजिट डायरेक्शन में ड्रिवन शाफ्ट, मतलब दोनों पुली एक दूसरे के विपरीत अपोजिट डायरेक्शन में घूमे तो वह किस सिस्टम के द्वारा हो पाएगा, स्टेप ड्राइव के द्वारा हो पाएगा। देख लेते हैं भाई, ये जो स्टेप ड्राइव का फिगर है यह वाला है, यह जो फिगर आपको दिख रहा है ना स्टेप ड्राइव का। स्टेप ड्राइव में क्या होता है, 3 4 5 स्टेप की पुलियां होती है और वह दोनों विपरीत दिशा में लगाए जाएंगे। देखिए यहाँ पे सबसे छोटा बड़ा सबसे बड़ा, तो नीचे वाले में उल्टा हो जाएगा, इसमें पहले बड़ा फिर छोटा फिर छोटा, मतलब जब भी दो स्टेप पुली, स्टेप का मतलब स्टेप वाइज, इसमें 3-4 स्टेप होते हैं, तो स्टेप वाइज पुलियां लगाई जाती है। और जब भी यह लगाई जाती है तो एक दूसरे के विपरीत दिशा में लगाई जाती है। अगर इधर पहले बड़ा फिर छोटा फिर सॉरी पहले छोटा बड़ा फिर बड़ा है तो यहाँ बड़े से, यहाँ छोटे से स्टार्ट किया तो इधर बड़े से स्टार्ट करेंगे, दोनों को विपरीत दिशा में लगाएंगे। और पुली पे जितना स्टेप, एक पुली पे एक साइड जितना स्टेप कटा होगा इस स्टेप पुली से उतने ही प्रकार की या कह लीजिए उतनी ही विभिन्न गतियां प्राप्त कर पाएंगे। कहने का मतलब अगर इस पर 3 स्टेप कटा हुआ है ना तीन स्टेप कटा हुआ है तो इससे हमें तीन प्रकार की गति प्राप्त होगी, तीन अलग अलग गति हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। अगर ये चार स्टेप कटा होता तो हम लोग चार अलग अलग प्रकार की गति प्राप्त कर पाते हैं, मतलब जितना स्टेप उतनी अलग अलग प्रकार की गति हम लोग प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, मान लीजिए एक हमारा ड्राइवर शाफ्ट हो गया, ड्रिवन कोई सा भी मान लीजिए, ड्राइवर मतलब जो घुमाएगा, मतलब जैसे मान लीजिए आप इंजन है या आपके पास जनरेटर है, जनरेटर को चालू करेंगे तो उसका जो पुली होगी वो ड्राइवर शाफ्ट कहलाएगी। और जनरेटर या डीजल इंजन पे मान लीजिए आपने डीजल इंजन चालू किया तो उस पर जो पुली है वो क्या है आपका, वो ड्राइवर शाफ्ट कहलाएगी। और उस डीजल इंजन से जिस दूसरी पुली को आप घुमाओगे, किसी दूसरी मशीन को घुमाओगे, भाई डीजल इंजन पे पुली चढ़ा करके आप 4 12 वाले मशीन पे चढ़ा लीजिए, थ्रेसर वगैरह पे किसी पे चला लीजिए, तो उसकी मदद से जो दूसरी वाली मशीन घूमेगी उसको ड्रिवन शाफ्ट बोलते हैं, चलित, चालक और चलित, ठीक है। तो मान लीजिए यह हमारा है, अगर यह पुली हमारी ऐसे ऐसे घूमेगी, कैसे, इस डायरेक्शन में, अगर मान लीजिए ऐसे ऐसे घूमती है, ठीक है, एंटी क्लॉक घूम रही है, तो ये वाली भी कैसे घूमेगी, तो भाई ये बेल्ट अगर वो ऐसे चलेगा, ऐसे ऐसे चलेगा, तो ये बेल्ट ऐसे सीधा आएगा और यह भी ऐसे, मतलब दोनों सेम दिशा में घूमेंगे। तो हम देख रहे हैं यहाँ पे जबकि बात किया था ड्राइव और ड्रिवन दोनों हमारे विपरीत दिशा में घूमने चाहिए, पर इसमें देख रहे हैं भाई अगर यह पुली हमारी ऐसे ऐसे घूम रही है, पुली हमारी क्या है, यह वाली ऐसे ऐसे चल रही है, एंटी क्लॉक चल रही है, अगर ऐसे चल रहा तो यह बेल्ट को ऐसे इधर को धक्का देगा और बेल्ट भी आके ऐसे ही घूमेगा, मतलब दोनों सेम दिशा में घूमेंगे, तो विपरीत तो हुआ नहीं, तो यह सही होगा नहीं आपका स्टेप ड्राइव। उसके बाद क्या, open belt drive. Open belt drive देख लेते हैं, देखिए यह वाला है, इस टाइप के अगर पुली पे हमारा बेल्ट बार बार चढ़ा हुआ है तो इसको बोलते हैं हम लोग क्या, ओपन बेल्ट ड्राइव। तो अब देखिए इसमें क्या हो रहा है, ठीक है, ओपन बेल्ट है या बेल्ट इस दोनों पुली पे चढ़ा हुआ है। अगर मान लीजिए यह ऐसे क्लॉकवाइज घूम रहा है, यह पुली कैसे घूम रहा है, यह पुली जो है हमारा इस तरह से क्लॉकवाइज घूम रहा है, घूम रहा है। अगर यह ऐसे क्लॉकवाइज घूमेगा, ध्यान से समझिएगा, आप दिमाग में अपने इमेजिन करेंगे ना समझ में आ जाएगा। अगर यह ऐसे घूम रहा है, जब ऐसे घूमेगा तो यह नीचे से खिंचाव में आएगा, या जब ऐसे घूमेगा तो यह नीचे से खिंचाव में आएगा, जब नीचे से खिंचाव में आएगा तो पल्लू हो जाएगा। तो देखिए यह नीचे से खिंचाव में आ रहा है, तो हमारी क्या हो, मतलब जब यह क्लॉकवाइज घूमा, जब क्लॉकवाइज घूमा तो रस्सी को इधर को खींचेगा, मतलब बेल्ट इधर को आएगा। जब इधर को इसको खींचा जाएगा, इस पे नीचे से ऐसे खींचेंगे तो यह पुली क्या होगी, इसकी वजह से यह भी इसी दिशा में घूम जाएगी। समझ में आ रहा ना? आप इसको देखिए कि यह ऐसे घूम रहा है क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज जब यह चलेगा तो यह एक तरह से बेल्ट इसके ऊपर लपेटाने की कोशिश करेगा, मतलब ये खींचेगा, खींचेगा कैसे, ऐसे सीधा खींचेगा, सीधा खींचेगा तो यह पुली भी जैसे यह घूम रहा है वैसे ये दोनों सेम डायरेक्शन में, यह भी क्लॉकवाइज घूम गया, यह भी घूम गया। तो ओपन बेल्ट ड्राइव में भी क्या है, दोनों पुली सेम डायरेक्शन में घूमती है, जबकि हमें अपोजिट वाला चाहिए। फिर देखते हैं सी में क्या है, सी में दिया है क्रॉस वाला, क्रॉस बेल्ट ड्राइव। तो यह वाला फिगर देख लीजिए, ठीक है, देख रहे हैं यह जो फिगर है, यह फिगर हमारा किसका है, यह है हमारा क्रॉस बेल्ट ड्राइव का। यह वाला फिगर देखिए क्रॉस में ना, यह ओपन था, सीधा था, और यह देखिए दोनों बेल्ट क्रॉस में है। अब इसमें देखिए अगर मान लीजिए ड्राइवर पुली होती, यह है और यह, अगर यह कैसे चल रहा है, क्लॉकवाइज। देखिए अब ये क्या होगा, ऐसे चल रहा है ना, वैसे इमेजिन कीजिएगा जब यह ऐसे घूम रहा है, क्लॉकवाइज घूम रहा है, क्लॉकवाइज जब ऐसे घूमेगा तो ये बेल्ट ऐसे खिंचाएगा ना, किधर वाला खिंचाव में आएगा। जब ऐसे आप घुमाओगे तो यह तो इस पे से लूज होगा, लेकिन जब ऐसे क्लॉकवाइज घूम रहा है तो ये लपेटाएगा, मतलब इधर वाला खिंचाएगा। जब ये खींचा जाएगा, कौन सा बेल्ट खींच रहे हैं देखिए ध्यान से, यह ऐसे घूम रहा है, जब घूम रहा है तो ये इस पर लपेटाने की कोशिश कर रहा है, मतलब ये खिंचाव में आ रहा है। जब ये खिंचाव में आएगा, इधर से इधर को आप खींचेंगे तो क्या होगा, इस पुली को घुमाएगा, ऊपर से नीचे को खींच रहे हैं तो पुली कैसे घूम जाएगी, इधर को घूम जाएगी ना। इसको हम इधर को घुमाएं क्लॉकवाइज, जब क्लॉकवाइज घुमाए तो ये लपेटाने की कोशिश किया तो इसको खींचा, इस वाले बेल्ट को, जब ये खींचा गया तो इसने इस पुली को घुमा दिया। अब ये जब ऊपर से नीचे को खींचोगे तो पुली नीचे से ऊपर को घूम जाएगी, ऐसे एंटी क्लॉक। अब देखिए ये इधर को घूम रहा है, वो उधर का, अब दोनों पुली क्या हो गई, विपरीत दिशा में घूमने लगी, दोनों पुली विपरीत दिशा में घूमने लगी। किसकी वजह से, तो क्रॉस बेल्ट ड्राइव की वजह से। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा कि भाई क्रॉस बेल्ट ड्राइव में ऐसा सिस्टम है जिसमें दोनों पुलियां अपोजिट डायरेक्शन में घूमती हैं, विपरीत डायरेक्शन में घूमती हैं। जहां पे हमें किसी मशीन के पुली को आपस में अपोजिट डायरेक्शन में चलाना होता है तो वहां पे क्रॉस बेल्ट कर देते हैं हम लोग, ठीक है। चलिए अगला क्या है हमारा, राइट एंगल ड्राइव। तो यह वाला जो फिगर आपको दिख रहा है ना, राइट एंगल का मतलब क्या, 90 डिग्री की तरह से देखिए दोनों क्या राइट एंगल पे है ना। यह हमारी पुली है, एक इधर चली साथ मान लीजिए, यह ड्राइवर हो गया तो ये ड्रिवेन हो गया। तो यहाँ पे देखिए अब ये दोनों एक दूसरे से क्या बेल्ट 90 डिग्री पे रहे, तो उसके लिए यहाँ पे दो गाइड पुलियां लगी हुई है। ये दोनों पुली क्या कहलाएंगी, एक ऊपर वाले बेल्ट के लिए, नीचे वाले, यहाँ पे गाइड पुली है। तो ऊपर वाले यहाँ पे बेल्ट आएगी और इस पे से होते हुए इधर को चली गई, और ये इस पे से होते हुए, तो ये दो देखिए इस वाले में एक शाफ्ट हॉरिजॉन्टल में और एक शाफ्ट वर्टिकल में। इसमें क्या होता है, जो हमारा राइट एंगल वाला है, ये वाला फिगर है ना, यह क्या होता है, एक शाफ्ट हमारा हॉरिजॉन्टल होता है और दूसरी शाफ्ट वर्टिकल होती है, ठीक है। और इन दोनों को 90 डिग्री पर रहे या बेल्ट, तो यहाँ पे क्या गाइड पुलिया दो यूज की जाती है। तो यहाँ पे ये हमारा 90 डिग्री पे बेल्ट चल रहा है, तो ये हमारा राइट एंगल बेल्ट ड्राइव कहलाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही, और मुझे उम्मीद है आप लोग समझ में आए। कमेंट करके जरूर बताइए यार कि कैसा लग रहा है, मतलब चीज़ें क्लियर होंगी, समझ में आ रहा नहीं आ रहा क्या, जो भी है आप कमेंट करके बता सकते हैं, ठीक है। बाकी चलिए आगे के जो क्वेश्चन हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। Thank you.